हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव एब और देखे यूपी में बढ़ते हैं आप रात के बीच बलवरामपुर में दो पत्रकारों को घर में घुसकर जिन्दा जुलाने का मामला सामने आया है देखे पूरी खबर सिर्फ एक मिलेश यूपी में दो पत्रकारों की बेरहमी से हत्या घर में घुसकर जिन्दा जलाया यूपी में पत्रकारों पर हमलों के मामले नहीं थम रही है ताजा मामला बलरामपुर्गा है जहां दो पत्रकार राकेश, सही निर्भीक और पिंटू साहू को घर में घुस कर जिन्दा चलाया गया हमले के वक्त मिर्तक के परिवार वाले घर पर मौजूद नहीं थे आरोप है की रात के बक्त 10-15 की संख्या में आये हमलावरों ने घर में घुस कर दोनों से पहले मार्वीट की और उन्हें बेरहमी से जला दिया इस दोरान पिंटू साहू की मौके पर ही मौत हो गई जबकि इलाज के दोरान राकेश ने भी दम तोड़ दिया पत्रकार आकेश सिंग का अस्पताल से एक वीडियो भी सामने आये है जिसमें वो बुरी तरह से जुल से हुए नजर आ रही है और पुलिस को घटना के बारे में बता रही है वारदात इतना संगीन था कि घर की एक दिबार का हिस्सा भी गिर गया और छट को भी नुकसान हुआ है मृतक के बड़ी जनों का आरूप है कि पुलिस दोशियों को बचाने की कोशिश कर रही है वही पुलिस ने तीन संदिक्दों को हिरासत मिलिया है लेकिन मुख्यारूपी अभी भी पुलिस की गिरफ्ट से बाहर हैं झाल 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 झाल